Suyash और Chakravarthy का जादू आया, Kohli का पचासा काम ना आया। जी हां, ipl 2023 का जो छत्तीसवां मुकाबला था वो KKR vs RCB के बीच खेला गया, जहां केकेआर ने पहले बल्लेबाजी करते हुए स्कोर बोर्ड पे 200 रनों का स्कोर लगा दिया। तो वहीं इस लक्ष्य का पीछा करते हुए RCB टीम मात्र 179 रन बना पाई स्कोर और उन्हें 21 रनों से हार का सामना करना पड़ा। अगर हम इस मैच की बात करें तो जो Kohli के दो तीन फैसले थे वो खासकर RCB का जी का जंजाल बने और उन्हें उन फैसलों के कारण यहां पे हार भी झेलनी पड़ी। तो अगर हम Kohli के फैसलों की बात करें तो पहला फैसला जो आया वो टॉस के वक्त आया और वहां पे जो उन्होंने डिसीजन लिया चेंज करने का वो यहां पे गलत साबित होता हुआ दिखा। अगर हम बात करें कि वो फैसला क्यों गलत था तो वो रही केकेआर की गेंदबाजी। केकेआर का जो स्ट्रेंथ था वो स्पिन टू विन था। उनके जो स्पिनर्स थे वो बहुत ही मजबूत हैं और बहुत ही कारगर होते हुए दिखते हैं। अगर केकेआर कहीं भी अच्छा परफॉर्मेंस देती है तो वो अपने स्पिनरों के बदौलत देती है और इस पिच पर आप सेकेंड इनिंग में यही चाहते हो कि आपके गेंदबाज, आपके स्पिनर थोड़ा सा एक्स्ट्रा मदद लें स्पिन से, और वही होता हुआ दिखा। यहां पे ड्यू फैक्टर नहीं आया, हालांकि उतना इस पिच से मदद भी नहीं था स्पिनरों के लिए, लेकिन पहले इनिंग के मुकाबले जरूर दूसरे इनिंग में स्पिनरों के लिए थोड़ा सा एडवांटेज हुआ, जिस कारण वरुण Chakravarthy, Suyash शर्मा के RCB के बल्लेबाजों पर भारी पड़ते हुए दिखाई दिए। तो जो चेज करने का फैसला था वो RCB का गलत रहा। वहीं अगर हम बात करें ये फैसला और दूसरे मायने से कैसे गलत रहा, अगर हम RCB की बल्लेबाजी लाइनअप देखें तो यहां पे इनको हर वक्त टारगेट सेट करने का सोचना चाहिए, क्योंकि इनकी पूरी की पूरी बल्लेबाजी सिर्फ और सिर्फ तीन बल्लेबाजों के ऊपर डिपेंडेंट है। वो है Virat Kohli, Glenn Maxwell, Faf du Plessis. Kohli, Maxwell, du Plessis में से कोई आउट हो गया तो फिर उसके बाद इनकी बेड़ा गर्क हो जाता है इनके बैटिंग लाइनअप का। न महिपाल लोमरोर कंट्रीब्यूशन दे पाते हैं, न शहबाज अहमद, न दिनेश कार्तिक, और कोई भी बल्लेबाज इतना इंश्योर नहीं कर पाता है कि अगर इन तीन बल्लेबाजों में से कोई क्रीज पर न बचा तो इन अन्य बल्लेबाज इतनी क्षमता नहीं रख पाते हैं कि वो लाइन क्रॉस करा ले जाएं RCB का। आज के मैच भी ऐसा ही देखने को मिला। हालांकि लोमरोर और दिनेश कार्तिक ने कुछ देर तो जान जरूर फूकी थी, लेकिन जो कहते हैं कि एक बल्लेबाजों से और कंट्रीब्यूशन की उम्मीद होती है। एक बैटिंग पिच फ्लैट डेक थी, यहां पे आप बल्लेबाजी आसानी से कर सकते हैं। जो कंट्रीब्यूशन आना चाहिए था अन्य बल्लेबाजों से वो कंट्रीब्यूशन नहीं आया और Kohli का जो पचासा था वो नाकाम गया। तो Kohli का जो डिसीजन है यहां पे थोड़ा सा डाउटफुल होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि टॉस जीतकर चेज करने का फैसला इस पिच पर तो सही रहता है, लेकिन अपनी बल्लेबाजी क्रम को देखते हुए, RCB की बल्लेबाजी क्रम को देखते हुए वो फैसला सही नहीं जान पड़ता है। अगर हम बात कर लें आज के मैच की तो यहां पे Suyash शर्मा और वरुण Chakravarthy जी का जंजाल बनते हुए नजर आ रहे हैं RCB टीम के लिए। पहले मुकाबले में भी RCB के खिलाफ Suyash शर्मा ने तीन विकेट झटके थे और दूसरे मुकाबले में भी इन्होंने दो विकेट लिए। मतलब RCB के जो बल्लेबाज हैं वो Suyash शर्मा की मिस्ट्री पढ़ने में नाकाम हो पा रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें वरुण Chakravarthy का तो इनका भी RCB के खिलाफ इतिहास काफी सही रहा है। अगर अन्य सीजनों में भी, अन्य संस्करणों में भी ये RCB के खिलाफ बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए नजर आते हैं और इस संस्करण में भी जो दो मुकाबले RCB के खिलाफ खेले हैं वहां पे इन्होंने अपनी छाप छोड़ी है। पहले मुकाबले में जो केकेआर में कोलकाता में खेला गया था वहां पे चार विकेट तीन दशमलव चार ओवर में पंद्रह देकर लिए थे और आज के मुकाबले में आप देख सकते हैं कि तीन विकेट लिए सत्ताईस रन देकर चार ओवरों में। तो ये जो Suyash शर्मा और वरुण Chakravarthy का स्पेल था आठ ओवरों का, इसने पूरा मैच मोमेंटम चेंज कर दिया RCB KKR के फेवर में और RCB के तरफ से जो Kohli टिके हुए थे उनका पचासा बेकार गया, नाकाम गया और अन्य बल्लेबाज वहां पे जिम्मेदारी उठाने में असफल रहे, जिस कारण उनको हार का सामना करना पड़ा। तो एक नजर हम मैच के स्कोर कार्ड पे डाल लेते हैं। तो यहाँ पे केकेआर ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ रन बनाए। उनके तरफ से नीतीश राणा ने शानदार अड़तालीस रनों की पारी खेली, इक्कीस गेंदों में तीन चौके और चार छक्के जड़े। वहीं RCB के गेंदबाजी की बात करें तो वानिंदु हसरंगा ने चार ओवर में चौबीस रन देते हुए दो विकेट, तो विजय कुमार ने चार ओवर में इकतालीस रन देते हुए दो विकेट। जब चेज करने आई RCB तो उन, उन्होंने बीस ओवरों में एक सौ उनसठ का स्कोर आठ विकेटों के नुकसान पर बनाया। उनके तरफ से Virat Kohli ने शानदार चौवन रनों की पारी खेली, सैंतीस गेंदों में छह चौके शामिल थे। इनके अलावा कोई भी बल्लेबाज उतनी जिम्मेदारी से नहीं खेला पाया और इनके आउट होते ही पूरी की पूरी RCB टीम ढह गई। अगर हम केकेआर के गेंदबाजी पर नजर डालें तो वहां पे Suyash शर्मा ने चार ओवर में तीस रन देकर दो विकेट लिए हैं, Chakravarthy ने चार ओवर में सत्ताईस रन देकर तीन, रसेल ने चार ओवर में उनतीस रन देकर दो विकेट। तो इस तरीके से RCB को यहां पे इक्कीस रनों से हार का सामना करना पड़ा और पॉइंट्स टेबल में वो पांचवें स्थान पे हैं, जबकि केकेआर अब सातवें स्थान पे है। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।